ये The Hello students, welcome to govtJawsTripation.com आज हम पढ़ेंगे lesson no.4 present continuous present definite हम खतम कर चुके हैं आज lesson no.4 पढ़ेंगे present continuous जिसकी पहचान है, रहा है जिस भी sentence के जिस भी वाक्य के last में रहा है, रही हूं, रहे हैं इस तरीके का आपको देखने को मिले तो समझ जाएगा कि present continuous की बात हो रही है present continuous हमें दो चीज़े बताता है एक तो कोई काम जो already progress में है वो और दूसरा nearby future के बारे में हमें बताता है तो किस तरीके से हम इसके sentences बनाते हैं देखिए यहाँ पर भी I, You, They, We, He, She, It इन सब काम इस्तेमाल करते हैं हमारी जो rules है वो है isMR, verb की first form और ing हमें अपने subjects के साथ isMR का इस्तेमाल करना है उसके बाद verb की first form लगाके उसके आगे simply ing का इस्तेमाल करना है हम लगाएंगे m, u के साथ are, they के साथ are, v के साथ are, he के साथ is, she के साथ is, it के साथ is Singular अगर किसी का नाम आता है तो भी हम इसका इस्तेमाल करेंगे लेकिन अगर एक से ज़ादा नाम आते हैं तो हम आर का इस्तेमाल करेंगे यहाँ पर सिंगल सिर्फ आई ही एक ऐसा है जो सिंगुलर है लेकिन उसके साथ M का इस्तमाल होता है अब एक चीज और देख लेते हैं जैसे कि M not दो चीजें होती है इसमें सिर्फ M not और R not इसकी short form होती है and और इसकी जैसे हमने लिखा तो and अगर आप सोचते हैं कि M not है तो and हो जाएगा R not है तो and हो जाएगा तो यह गलत है हम M not को भी and ही लिखते हैं short में या फिर and का इस्तमाल करते हैं अगर आप इसका इस्तमाल करते हो तो यह बिलकुल गलत है एकदम wrong आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं M not के बज़ाए और इसका भी कर सकते हैं R not के लिए aren't का ही इस्तेमाल करेंगे short form में चलिए sentence बनाते हैं मैं पढ़ा रही हूँ मैं I I के साथ क्या लगेगा M पढ़ाना to teach लेकिन ing लग जाएगा तो ing लग गया I am teaching sentence पूरा हो गया हम चोर की दुलाई कर रहे हैं दुलाई मतलब बहुत जबर जबर जब पिटाई हो रही है चोर की तो we कौन दुलाई कर रहे हैं we we के साथ क्या लगता है are दुलाई करना we are threshing the thief badly we are threshing the thief badly we film नहीं देख रहे है negative sentence आगया we they दे के साथ क्या लगता है are negative sentence है तो क्या लग जाएगा not they aren't movie देखना to watch but ing लग जाएगा the movie they aren't watching the movie Sophia John के लिए व्रत नहीं रख रही है Sophia Sophia कोई singular है is आएगा singular name है किसी का Sophia is not यहां मैं is not लगाना बताना भूल गई is not को कैसे लिखेंगे हम isn't Sophia isn't keeping fast for John Sophia is not keeping fast for John sentence number 5 मैं मीद को गुसा दिला रही हूँ मीद किसी परसन का नाम है इसलिए मैंने उसे एक inverted commas में लिख दिया I am गुसा दिलाना to infuriate infuriating me I am infuriating me तुम उसे धोका दे रही हो you are धोका दे ना to ditch या फिर deceiving him or her you are ditching her or him you are deceiving him or her तो friends यह था lesson number 4 positive negative मैंने इसमें पढ़ाए है next lesson में मैं आपको interrogative sentences पढ़ाऊंगी positive negative बोथ be ready for the next video thank you for watching